जब शमीम खुदाया लड़का था, छोटा था और और तुम्हारे पास पढ़ता था तो यूं फटी फटी निगाहों से देखता था मेहरून को, जैसे जैसे कभी कभी तुम मुझे देख लेते हो। अल्लाह कसम।
और अभी मियाँ बीवी आंसुओं को अच्छी तरह खुश्क भी नहीं कर पाए थे कि एक बार फिर दरवाजे की जंजीर बजी। बच्चे ड्योढ़ी की तरफ दौड़े।
ठहरो,
अब के मौलवी अबुल की आवाज में डांट नहीं थी।
मैं खुद जाऊंगा।
फिर बच्चों के पास आकर उनके सरों पर हाथ फेरा और आहिस्ता से बोला।
नदीदापन बहुत बुरा होता है, समझे? हर आने वाला हलवा चावल देने नहीं आता, कई लोग दूसरे कामों के लिए भी आते हैं, समझे? जाओ जाओ, इन्हें सर्दी में बाहर ना निकलने दो। मेहरून बेटी, <laughs> यही बच्चे तो मेरी जिंदगी का सरमाया हैं।
वो ड्योढ़ी की तरफ बढ़ा। दरवाजा खोला तो गर्म चादर में लिपटे हुए चौधरी फतेहदाद ने हाथ बढ़ाकर मौलवी अबुल को बाहर गली में घसीट लिया और छाती से लगाकर बोला।
मुबारक हो किबला, हजार हा मुबारक हो। आखिर मेरी कोशिशें बेकार नहीं गई।
उस वक्त मौलवी अबुल की नजरों में चौधरी फतेहदाद के फरिश्ते बनने में बस परों की कमी रह गई थी।
अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र और आपका एहसान है। खुदा ने खुदा ने मुझे आपके सामने सुरखरू फरमा दिया।
अब अब जल्दी से शादी की तारीख भी तय कर लीजिए किबला। शमीम अहमद अच्छा लड़का है, पर आखिर जवान लड़का है और फिर दुकानदार है। दिन में बीसों औरतें उसकी दुकान में आती रहती हैं। और आप जानते ही हैं कि, कि कैसा ज़माना है, लड़के लड़कियां बारूद के गोले हो रहे हैं, कुछ पता नहीं होता कब पड़े पड़े भक से हो जाएं। शमीम अहमद को मैंने ही आपकी खिदमत में भेजा था। रस्म व रिवाज के मुताबिक उसकी माँ आपके घर आती, मगर बुढ़िया सठियासी गई है। कोई बात उसकी मर्जी के खिलाफ हो तो सात पुश्तें तोम डालती हैं कमबख्त। अभी अभी शमीम ने आकर बताया कि आपने हामी भर ली। मैंने उसे जल्दी से शादी करने पर जोर दिया तो बोला, आप ही आप ही किबला मौलवी साहब से तारीख का फैसला कर दीजिए। सो मैं इसीलिए हाजिर हुआ था। आप कल तक सोच लीजिए और ये ये मेरी बेटी को दे दीजिएगा।
चौधरी फतेदाद ने गर्म चादर के नीचे से एक पोटली सी निकाली। मौलवी अबुल ने खामोशी से पोटली ले ली तो चौधरी ने आहिस्ता से कहा।
अल्लाह कबूल फरमाए।
आमीन।
मौलवी अबुल ने अंदर आकर पोटली खोली तो एक बड़े से रेशमी रुमाल में सौ के एक नोट पर सोने के दो झुमके रखे थे, जिनके बड़े से बुलबुले जितनी कटोरियों में जाने नगीने जड़े थे या मीनाकारी का काम था। ज़ैबुन्निसा किसी और चीज की उम्मीद में रुमाल को झटक कर बोली,
<laughs> क्या शमीम अहमद ने भेजे हैं?
और अभी मौलवी अबुल जवाब नहीं देने पाया था कि मेहरुन्निसा भागकर बाहर निकल गई।
अरे
<laughs> समझ गई। <laughs> शायद समझ गई, तभी तो शर्मा कर बाहर चली गई। <laughs>
तुमने भी तो मुंह भरकर कह दिया शमीम अहमद ने भेजे हैं।
मौलवी अबुल ने जिंदगी में शायद पहली बार औरत की आवाज और अंदाज की नकल उतारी, और बच्चे जो अभी तक महज हैरत ज़दा थे, महसूस होकर जोर जोर से हंसने लगे। और इधर उम्दतुन्निसा डरते डरते झुमकों को छूने की कोशिश कर रही थी।
चौधरी फतेह दाद दे गया है मेहरून के लिए।
हाँ, अल्लाह कबूल फरमाए।
चंद ही रोज में मेहरुन्निसा मायूं बैठा दी गई। उसके हाथों पैरों पर मेहंदी थोप दी गई। ढोलक तो खैर ना बजी क्योंकि शादी का घर सही, पर आखिर मौलवी अबुल बरकात का घर था, जिसने हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीने में तशरीफ आवरी पर मदीने की लड़कियों के दफे बजा बजा कर गाने के मुतालिक तो पढ़ा था, मगर ढोलक का जवाज़ कहीं मौजूद ना था। और पंजाब इतना बदनसीब था कि यहां अब तक दफ का रिवाज ही नहीं चलने पाया था।
दफ हो तो लाओ और बजाओ और गाओ। तुम ढोलक लाई तो मैं उसे उठाकर छत पर फेंक दूंगा।
मौलवी अबुल ने मिरासनों के हजूम से डांट कर कहा था। आखिर गांव की लड़कियां मेहरुन्निसा को अपने दायरे में लेकर बैठ गईं और ढोलक के बगैर ही अपनी सुरीली अलापों से रात भर उसके गिर्द मोहब्बत और दोस्ती, फूलों और फवारों, मुलाकातों और जुदाइयों के तिलस्मात बनती रहीं।
बारात ऐसी धूम से आई और मौलवी अबुल की ड्योढ़ी में वो हंगामा मचा के मालूम होता था, ढोल की हर चोट मौलवी अबुल के कच्चे घरौंदे की बुनियादों पर पड़ रही है। ये धूम धड़क्का देखकर रात ही रात मौलवी अबुल और ज़ैबुन्निसा ने मकान के एक गोशे में सरगोशियाँ की। लड़कियों के गीतों के दरमियान बक्सों के घसीटने, खुलने और बंद होने की आवाजें रेंगती रहीं और जब दूसरे दिन सुबह को जहेज का सामान आंगन और छत पर बिछाया गया तो गांव का गांव पहली नजर में तो त्योरा कर पीछे हट गया।
ए है, ये कपड़े तो खैर बन ही जाते हैं, पर ये सोने के इतने बड़े झुमके।
मौलवी के पास दस्तगैब का तावीज़ है।
एक बुढ़िया ने ठोड़ी की लटकती हुई झिल्ली में उंगली डुबोकर कहा,
ए बीबी, कपड़ों के कई जोड़े तो इन गुनहगार आंखों ने पहचान लिए हैं। कुछ तो बेचारी मरने वालियों के हैं और कुछ ऐसे हैं जो बीबी ज़ैबुन्निसा को अपनी शादी पर मिले थे। सुघड़ है इसलिए औलाद के लिए रख छोड़े। ये कंगन और ये नाक की कील, ए, ये सब कुछ बीबी का है, पर ये झुमके?
और उसने अपनी उंगली को ठोड़ी की झिल्ली में से निकालकर आसमान की तरफ बुलंद कर दिया। मेहरुन्निसा को डोली में बैठाया गया तो इकन्नियों और छुआरों की एक लहर सी उस पर से निछावर हो गई। गांव के बच्चे उन पर झपटे। मौलवी अबुल के बच्चे जो ड्योढ़ी में माँ बाप की देखा देखी रो रहे थे, एकदम अपनी जगह से यूं उछले जैसे उनके कदमों के तले लचकदार कमानियां उभर आई हों।
ठहरो!
मौलवी अबुल गरजा। कमानियां धरती में उतर गईं। बच्चे जहां थे वहीं थम गए। सिर्फ आरिफ एक इकन्नी को अपने पंजे तले छिपाए खड़ा रहा और बारात के चले जाने के बाद ही उसका ये असासा उसके पांव से हाथ तक की मसाफत तय कर सका। मौलवी अबुल कुछ दूर तक डोली के साथ साथ गया। उसकी नाक और आंखें सुर्ख थीं, मगर उनके साथ चेहरे की जर्दी जरूर थी और मौलवी अबुल बिल्कुल गुलाब हो रहा था। एक मोड़ पर जाकर वो रुक गया और दूर तक डोली पर पड़े हुए रेशमी पर्दे को देखता रहा। फिर एक लंबी गहरी सांस लेकर उसने दोनों हाथों की उंगलियों को एक दूसरे में फंसा कर चटखाया और पलटकर घर को जाने लगा। गली में गांव के बच्चे अब तक इकन्नियां और छुआरे ढूंढ रहे थे। ड्योढ़ी के दरवाजे पर खड़े हुए आरिफ और दूसरे बच्चों ने अपने अब्बा को देखा तो एक आन में भूतों की तरह गायब हो गए। मौलवी अबुल के होठों में देर से जो सोजिश और खुजली हो रही थी वो मुस्कुराहट बनकर नमूदार हुई और उसकी आंखों तक फैलती चली गई। ड्योढ़ी में दाखिल होने लगा तो उसे दीवार से लगी हुई एक इकन्नी चमकती दिखाई दी, लेकिन वो बड़ी बेपरवाही से आगे बढ़ गया।
ज़ैबुनिसा शायद किवाड़ ही से लगी खड़ी थी। मौलवी अबुल का हाथ पकड़कर बच्चों की तरह जोर जोर से रोने लगी।